ये मोटा आदमी जितना भी खाए, लेकिन मोटा होने की बजाय ये पतला हो रहा है। आदमी ने दो हफ़्ते में 20 किलो घटा लिए हैं। इससे उसकी बीवी को लगता है कि आदमी को कोई बीमारी है, लेकिन डॉक्टर कहता है कि सब ठीक है। आदमी का टेलर जो कि खुद मोटा आदमी है, आदमी का वेट लॉस देखकर हैरान हो जाता है। ऐसा क्या है कि ये आदमी इतना खाने के बावजूद भी पतला हो रहा है? आइए देखते हैं आज की कहानी में। हेलो दोस्तों, bollywood shorts hindi में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपको एक फैंटेसी हॉरर फ़िल्म दिखाने जा रहा हूँ, जिसका नाम है thinner. मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक बहुत ही मोटे और एक अपर क्लास लॉयर को दिखाते हैं, जिसका नाम है गजोधर, जो कि अपनी एक चौदह साल की बेटी नेहा और अपनी वाइफ मुन्नी के साथ इंग्लैंड में एक बहुत ही पॉश कॉलोनी में रहता है। गजोधर एक बहुत मोटा और खाने का शौकीन आदमी है। गजोधर रोज सुबह अपना वेट चेक करके अपनी वाइफ मुन्नी को रिपोर्ट करता है। मुन्नी उसका पूरा डाइट कंट्रोल करती है और उसका पूरा वेट भी मेजर करती है, लेकिन गजोधर को कभी डाइट पर रहना पसंद ही नहीं है और उसे आलू के पराठे खाना बेहद पसंद है। अगले सीन में हम गजोधर को एक कोर्ट रूम में देखते हैं, जो कि अपने क्लाइंट और माफिया के एक बहुत बड़े धन्ना सेठ को डिफेंड कर रहा होता है। गजोधर एक बहुत ही शानदार लॉयर है। गजोधर धन्ना सेठ का पूरा केस स्टडी करता है और अपने क्लाइंट धन्ना सेठ को सजा होने से बचा लेता है। केस जीतने के बाद धन्ना सेठ गजोधर को अपनी बोट पर लेकर आता है और गजोधर को पार्टी देता है और उसे बोलता है कि तुम्हारा मुझ पर यह एहसान रहेगा और जब भी तुम्हें मेरी जरूरत हो बता देना, मैं तुम्हारी मदद के लिए आ जाऊंगा। पार्टी से वापस ऑफिस जाते टाइम गजोधर अपने ऑफिस के बाहर कुछ लोगों को देखता है जो ऑफिस के सामने एक मेले का आयोजन कर रहे होते हैं और जैसे ही वो अपने ऑफिस के नीचे उन लोगों को देखने आता है तो उसे वहां पर जज जॉली एलएलबी और पुलिस ऑफिसर राउडी राठौर भी मिलते हैं। वो लोग भी उन लोगों को देखने आए होते हैं जो रोड पर तमाशा कर रहे थे। कुछ देर बाद police chief officer Rowdy Rathore वहां से चला जाता है और उन लोगों को वहां से जाने के लिए कहता है। फिर वो लोग वहां से चले जाते हैं और उसी रात गजोधर अपनी वाइफ मुन्नी के साथ पार्टी में जाता है, जहां पर उसकी कंपनी का बॉस भी होता है। गजोधर वहां पर खूब सारा खाना खाने लगता है और खुद को वहां पर कंट्रोल नहीं कर पाता। तो मुन्नी उसे देखती है और कहती है कि उसे घर चलना चाहिए। गजोधर एग्री करता है और वो दोनों वहां से निकल जाते हैं। घर लौटते समय गाड़ी के अंदर मुन्नी उसका मूड लाइट करने के लिए बदनाम होने लगती है, लेकिन गजोधर उस टाइम पर गाड़ी चला रहा होता है। तभी एक बूढ़ी औरत फार्मेसी स्टोर से निकलकर रोड क्रॉस कर रही होती है। तभी अचानक गजोधर की गाड़ी सामने से आ रही होती है और गजोधर मुन्नी की वजह से डिस्ट्रैक्टेड होता है और गजोधर गाड़ी से बूढ़ी औरत को कुचल देता है और वो औरत वहीं पर मर जाती है। दरअसल ये वही औरत है जो उन लोगों में से थी जो गजोधर के ऑफिस के सामने मेले का आयोजन कर रहे थे। अब अगले सीन में गजोधर को एक कोर्ट रूम में दिखाते हैं जहां पर वो फार्मासिस्ट भी होता है। फार्मासिस्ट जज जोली एलएलबी को बताता है कि वो बूढ़ी औरत उसकी शॉप से कुछ दवाई चुरा कर भाग रही थी। उसके बाद वहां पुलिस ऑफिसर राउडी राठौर भी आता है और राउडी राठौर भी गजोधर को सपोर्ट करते हुए बताता है कि गजोधर ड्रंक नहीं था और वो अपनी स्पीड लिमिट में ही गाड़ी चला रहा था। अब सभी पॉइंट्स गजोधर के फेवर में होते हैं तो जज जोली एलएलबी।
उस बूढ़ी औरत के केस को एक एक्सीडेंट बताकर केस को रफा दफा कर देते हैं। गजोधर जैसे ही बरी होता है, वो अपनी पत्नी मुन्नी के साथ कोर्ट रूम से बाहर आता है और उसे गाड़ी में बिठाकर खुद गाड़ी का दरवाजा खोलता है। इतनी ही देर में एक बूढ़ा आदमी आता है और वो गजोधर के पास आकर उसके गाल पे टच करके एक वर्ड बोलता है, पतलू। और ये सब देखकर गजोधर हैरान हो जाता है और अपनी गाड़ी में बैठकर वहां से चला जाता है। अगली सुबह गजोधर जैसे ही उठता है और अपना वेट चेक करता है तो वो अपना वेट देखकर हैरान हो जाता है कि एक ही दिन में उसने छह किलो वजन कम कर लिया और तुरंत मुन्नी के पास जाता है और उसे अपने वेट के बारे में बताता है। मुन्नी भी ये सब देख सुनकर कंफ्यूज हो जाती है क्योंकि गजोधर कभी भी अपना डाइट प्लान फॉलो नहीं करता। इस बात पर गजोधर एक मजाक करते हुए बोलता है कि मैंने एक नया प्लान चालू किया है जिससे ज्यादा खाओ और वेट कम करो। अगले सीन में हम देखते हैं कि गजोधर गोल्फ खेलने अपने गोल्फ सेंटर पे जाता है और वहां उसके दोस्त भी होते हैं जैसे जॉली एलएलबी, डॉक्टर माइक और उसके फर्म का मालिक कर्क भी होता है। गोल्फ खेलने के बाद जज जॉली एलएलबी डॉक्टर माइक को अपने पास बुलाता है और अपने चेस्ट पर हुए एक निशान को दिखाता है। ढंग से देखने के बाद डॉक्टर माइक बोलता है कि ये नॉर्मल इन्फेक्शन है और ये सही हो जाएगा। फिर अगले सीन में गजोधर और जॉली एलएलबी एक साथ नहा रहे होते हैं तो गजोधर जज को अपने केस में हेल्प करने के लिए thank you बोलता है। तो जज भी उसे एक बात बताता है कि उसी रात में डिनर करने अपनी वाइफ के साथ बाहर गया हुआ था और वापस लौटते समय एक बूढ़ा आदमी मेरे पास आया और उसने मेरी चेस्ट पर हाथ लगा के कहा, तब से मेरे चेस्ट पर इन्फेक्शन हो गया है। गजोधर उस इन्फेक्शन को ढंग से देखता है तो सोचने लगता है कि ऐसा ही उसके साथ भी तो हुआ था। तो गजोधर जज से पूछता है कि उसने तुम्हारे कान में क्या कहा, तो जज उसे कहता है कि मुझे कुछ याद नहीं है और जज वहां से चला जाता है। अगली सुबह जब मुन्नी को पता चलता है कि गजोधर ने लास्ट दो हफ्ते में 40 पाउंड वजन कम कर लिया है तो वो चिंतित हो जाती है और बोलती है कि इसकी वजह कैंसर बीमारी भी हो सकती है। और ये सब सुनकर गजोधर को गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि तुम मुझसे कभी खुश नहीं होती, अगर मेरा वेट बढ़े तो भी तुम्हें टेंशन, नहीं बढ़े तो भी तुम्हें टेंशन। फिर अगले सीन में गजोधर को हम डॉक्टर माइक की क्लिनिक पर देखते हैं जहां वो अपनी बॉडी का चेकअप कराने आया होता है। डॉक्टर माइक गजोधर की रिपोर्ट देखकर कहते हैं कि वो तो बिल्कुल फिट है और इतना फिट तो वो अपनी लाइफ में कभी रहा ही नहीं। अगले सीन में गजोधर अपने लिए नया सूट बनाने कपड़े की दुकान पर जाता है। उस दुकान का टेलर भी गजोधर का जानकार होता है और वो गजोधर को इस हालत में देखकर बहुत ज्यादा शौक में आ जाता है और कहता है कि तुमने ये वेट कैसे कम किया। अगले दिन गजोधर एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहा होता है और वहां पर डॉक्टर माइक आ जाता है और उसको कहता है कि तुम्हें एक बॉडी चेकअप के लिए मेरे साथ चलना होगा। और माइक उसको ये बताता है कि मुन्नी को उसके अचानक वेट लॉस से बहुत टेंशन हो रही है और उसकी तसल्ली के लिए तुम्हें मेरे साथ क्लिनिक चलना चाहिए, अपना चेकअप फिर से करवाना चाहिए। तभी गजोधर की नजर उसी रेस्टोरेंट में जज जॉली एलएलबी की वाइफ लैला पर पड़ती है। वो अकेले बैठे अपना मील एंजॉय कर रही हो। तभी गजोधर के पूछने पर माइक बताता है कि जज jolly LLB out of town गया है अपनी बहनों से मिलने के लिए। और ये सुनकर गजोधर थोड़ा नर्वस हो जाता है। वो सोचता है कि जज जॉली एलएलबी की कोई बहन नहीं है और वो थोड़ा सा सस्पिशियस हो जाता है। उसी रात जॉली एलएलबी के घर जाने की सोचता है और जैसे ही जॉली एलएलबी के घर की डोरबेल बजाता है तो उसकी वाइफ लैला दरवाजा खोलती है और वो बताती है कि जॉली एलएलबी यहाँ नहीं है, तुम चले जाओ। तभी गजोधर अचानक बोलता है कि क्या जज भी अपना वेट बहुत ज्यादा जल्दी लूज कर रहे हैं। ये सुनकर लैला को उस पर शक होता है और वो गजोधर को अंदर बुला लेती है और उससे पूछताछ करने लगती है कि उसे भी किसी बूढ़े ने टच करके एक श्राप दिया है। फिर लैला बताती है कि उसके हस्बैंड को एक बूढ़े आदमी ने श्राप दिया है। जज को टच करते हुए एक बूढ़े आदमी ने उसके कान में एक वर्ड कहा था, छिपकली, और उसके बाद से उसकी स्किन बदलने लग गई है और एक छिपकली की तरह उसकी स्किन भी उतरने लगी है। इसके बाद इमोशनल होते हुए लैला इन सब चीजों के लिए गजोधर को ब्लेम करने लगती है कि तुम्ही ने उस बूढ़ी औरत का एक्सीडेंट किया था, ये सब तुम्हारे साथ होना चाहिए जो हमारे साथ हो रहा है। उसके बाद गजोधर वहां से चला जाता है और एक फोन बूथ पर जाकर उस माफिया डॉन धन्ना सेठ को फोन करता है और पूछता है कि तुम्हारी माँ किसी श्राप के बारे में जानती है। धन्ना सेठ उसी टाइम पर अपनी माँ से पूछता है क्या वो उस श्राप के बारे में जानती है, तो वो बोलती है कि हाँ, वो बूढ़े लोग श्राप देते हैं। उसके बाद धन्ना सेठ की माँ ये भी बताती है कि जिसने श्राप दिया है वही उस श्राप को हटा भी सकता है। अगले सीन में मुन्नी और गजोधर को दिखाते हैं, जहां गजोधर मुन्नी को बताता है कि उसे एक बूढ़े आदमी ने श्राप दिया है। तो मुन्नी ये सब सुनकर बहुत शौक हो जाती है, वो ये सब नहीं मानती और वो गजोधर से कहती है कि तुम्हें कल सुबह हॉस्पिटल चलना चाहिए। अगले दिन गजोधर टाउन के सबसे बेस्ट हॉस्पिटल में जाता है और अपना पूरा चेकअप करवाता है और डॉक्टर को बताता है कि उसका वेट बहुत तेजी से कम होता जा रहा है। डॉक्टर उस पर सारे चेकअप करते हैं और बताते हैं कि उसमें कोई भी कमी नहीं है। इसके बाद गजोधर चीफ ऑफिसर रावड़ी राठौर के घर जाता है, उसका गेट खटखटाता है लेकिन रावड़ी राठौर दरवाजा नहीं खोलता। गजोधर जैसे ही जाने वाला होता है तभी रावड़ी राठौर दरवाजा खोलता है और उसे कहता है कि अंदर आ जाओ। गजोधर जैसे ही रावड़ी राठौर के घर के अंदर जाता है वो देखता है कि रावड़ी राठौर के भी एक बहुत खतरनाक स्किन प्रॉब्लम है जिससे उसका पूरा राइट आर्म और उसका राइट फेस सूज गया है। फिर रावड़ी राठौर भी अपनी पूरी कहानी बताता है और कहता है कि उस बूढ़े आदमी ने मुझे भी शायद श्राप दिया है और वो गजोधर से कहता है कि तुम हम तीनों का बदला लो। रावड़ी राठौर उसे गन देने के लिए जाता है लेकिन गजोधर गन लेने से इनकार कर देता है। लेकिन इतना सुनते ही गजोधर डर जाता है और उसके घर से बाहर भाग जाता है। गजोधर जैसे ही बाहर आता है उसे रावड़ी राठौर के घर के अंदर से गन फायर की आवाज आती है और वो समझ जाता है कि रावड़ी राठौर ने अपनी जान ले ली। इसके बाद गजोधर दुखी होते हुए घर जा रहा होता है कि अचानक माइक को अपने घर से बाहर निकलते हुए देखता है और उसे डॉक्टर और अपनी वाइफ पर शक होने लगता है। इन दोनों का अफेयर तो नहीं चल रहा है। वो इन दोनों को इग्नोर कर देता है क्योंकि उसके पास अभी बड़ी प्रॉब्लम है डील करने को। गजोधर फिर से अपनी पत्नी मुन्नी को उस श्राप के बारे में और रावड़ी राठौर के बारे में बताता है, लेकिन मुन्नी फिर से उसकी बातें नहीं मानती और उसके बाद मुन्नी उसे एक साइकेट्रिस्ट के पास जाने के लिए कहती है। ये सुनकर गजोधर बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि मैं अपनी प्रॉब्लम खुद सॉल्व कर लूंगा। अगली सुबह गजोधर जॉली एलएलबी को कॉल करता है और उसे बोलता है कि हम दोनों मिलकर उस बूढ़े को ढूंढते हैं और इस श्राप का प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। और उसे पता चलता है कि लास्ट नाइट जज जॉली एलएलबी ने।
ने भी अपनी जिंदगी खत्म कर ली। ये सब देखकर गजोधर घबरा जाता है और अपना घर छोड़कर चला जाता है उस बूढ़े को ढूंढने के लिए। और कुछ दूर जाने के बाद सिटी के बाहर एक बार के अंदर उस बूढ़े की फोटो लेकर जाता है और सभी से उसके बारे में पूछता है और तभी वहां पर बैठा एक आदमी उसे पहचान लेता है और वो उस बूढ़े की नई लोकेशन के बारे में गजोधर को बता देता है। फिर अगले सीन में गजोधर उस बूढ़े की लोकेशन पर पहुंचता है और वहां जाकर वो उस बूढ़े आदमी को बुलाता है। उस बूढ़े आदमी को देखकर गजोधर उसके सामने गिड़गिड़ाने लगता है और उससे माफी मांगता है, लेकिन वो बूढ़ा आदमी उसे माफ नहीं करता और उसे वहां से जाने के लिए कहता है। तभी उस बूढ़े आदमी की पोती एंजेल प्रिया वहां आ जाती है और उसे बुरा भला कहती है और वो अपने गुलेल से गजोधर को मारती है। तभी गजोधर भी गुस्से से अपना हाथ उठाता है और उन सभी को श्राप देता है और वहां से भाग जाता है। होटल में जाकर गजोधर के पास कोई हेल्प करने के लिए नहीं है, इसलिए वो अपने माफिया फ्रेंड धन्ना सेठ को फोन करता है और उससे मदद मांगता है। धन्ना सेठ तुरंत अपने एक डॉक्टर को गजोधर के पास भेजता है जो कि गजोधर की मरहम पट्टी करता है। धन्ना सेठ भी वहां गजोधर की मदद के लिए आ जाता है। धन्ना सेठ अपने एक लड़के को उस बूढ़े और उसके लोगों पर नजर रखने के लिए कहता है। फिर धन्ना सेठ उन लोगों के कैंप में जाकर उनके कुत्तों को जहर देकर मार देता है और वहां पर वो एक पोस्टर लगा देता है जिसमें श्राप वापस लेने की धमकी लिखी होती है। अगले दिन धन्ना सेठ और गजोधर अपने होटल के बाहर एक कार खड़ी देखते हैं जिसमें एक लड़के की लाश पड़ी होती है और जैसे ही वो उसके पास जाकर देखते हैं तो वो वही लड़का होता है जिसने धन्ना सेठ के कहने पर उन लोगों पर नजर रखी थी। इससे धन्ना सेठ और गजोधर को समझ में आ जाता है कि उन लोगों ने ही इसे मारा है। इसी बात पर गुस्सा होकर धन्ना सेठ उसी रात उन लोगों के कैंप के बाहर जाता है और अपनी ऑटोमेटिक राइफल से वहां फायर करने लगता है और वो एंजल प्रिया के हस्बैंड को वहीं मार देता है। अगले दिन धन्ना सेठ वहां पर एफबीआई की यूनिट पहनकर उन लोगों के कैंप में जाता है और वो एंजल प्रिया से कहता है कि हमने एक आदमी को पकड़ा है जो बता सकता है कि यहाँ पर फायर किसने किया है। और वो एंजल प्रिया से कहता है कि तुम्हें उसे पहचानने के लिए मेरे साथ चलना होगा। एंजल प्रिया उस पर विश्वास कर लेती है और वो धन्ना सेठ के पीछे पीछे जाती है। धन्ना सेठ उसे एक होटल के बाहर एक कमरे में ले आता है और उसे डराता है और धमकाता भी है। वहां पर वो उसे एक एसिड की बोतल दिखाता है और उससे कहता है कि वो उसका चेहरा जला देगा और वो उसे कहता है कि बूढ़े से कहना कि तीन घंटे बाद गजोधर से समंदर के पास मिले, लेकिन एंजल प्रिया उसे मना करती है। तो गुस्से में आकर धन्ना सेठ उसे गोली मारने ही वाला होता है कि वहां पर गजोधर आ जाता है और गजोधर उसे रोक लेता है और गजोधर उसे एंजल प्रिया को छोड़ने के लिए कहता है। अगले सीन में हम गजोधर को दिखाते हैं जो कि समुद्र के पास एक बेंच पर बैठा होता है और सो गया होता है कि तभी वहां पर बूढ़ा आता है और उसकी आंखों को खोलता है। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। हम ऐसी मजेदार वीडियोस लेकर आते हैं तो हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। चलिए वापस अपनी कहानी पर चलते हैं। वो बूढ़ा आदमी कहता है कि अब ये सब बंद करो, मैं अपना श्राप वापस ले लूंगा, समझाओ कि वो हमारे आदमियों को ना मारे। और वो बूढ़ा बोलता है कि ये श्राप मैं तोड़ नहीं सकता, लेकिन ये श्राप मैं तुमसे किसी और पर ट्रांसफर कर सकता हूँ। और वो उसे खाने की एक डिश देता है और कहता है कि ये डिश तुम जिसे भी खिलाओगे ये श्राप उस पर ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन तुम्हें अगले चौबीस घंटे में ही ये किसी को खिलानी पड़ेगी, वरना ये श्राप हमेशा के लिए तुम पर रह जाएगा और तुम मर जाओगे। फिर वो बूढ़ा भी वहां से चला जाता है और गजोधर भी अपने घर वापस लौट आता है और वो डिश भी साथ में लेकर आता है और अपने घर में किचन में रख देता है। उसे अपनी वाइफ मुन्नी और डॉक्टर माइक पर शक होता है कि इनका चक्कर चल रहा है, इसलिए वो पाई घर पर ले आया होता है क्योंकि वो अपनी वाइफ को ये पाई खिलाना चाहता है और वो उसको बहला फुसलाकर ये पाई खिला देता है और जाकर सो जाता है। अगली सुबह जब वो उठता है तो उसके बगल में उसकी वाइफ सो रही होती है, लेकिन उसकी वाइफ पूरी तरह से कंकाल में बदल चुकी थी और उसको मरी हुई देखकर वो बहुत खुश होता है। फिर नीचे जाता है और अपनी चौदह साल की बेटी नेहा को वहां देखता है और उसको पता चलता है कि नेहा ने भी उस पाई में से कुछ हिस्सा खा लिया था। तब उसे बहुत ज्यादा अफसोस होता है। अब गजोधर को बहुत गिल्ट हो रहा है। अब वो सोचता है कि अब उसकी पूरी फैमिली ही नहीं रही तो वो जिंदा रहकर करेगा भी क्या। तो वो जैसे ही वो पाई खाने लगता है, इतने में उसकी डोरबेल बजती है और जब वो गेट खोलता है तो वहां डॉक्टर माइक होता है। डॉक्टर को देखकर गजोधर को ख्याल आता है कि इसी डॉक्टर की वजह से मेरा पूरा परिवार खत्म हो गया। तो वो मन में सोचता है कि क्यों ना मैं इस डॉक्टर को वो पाई खिला दूं और वो उस डॉक्टर को घर में बुलाता है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये फिल्म, हमें comment करके ज़रूर बताइए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दीजिए। इस तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। अगली मूवी के लिए हम वापस मिलेंगे। Thank you.